कि पाकिस्तान आतंग को रोके इस पर तिल मिला उठे हैं जैसे जलते तवे पर इनको इनको इठा दिया हो ने किया गलती सानूना लहजर अपाइजर दिल बहुत दुखता है कि यह जहादे कश्मीर कि यह पंगे लेना बंद करें जहीं दोस्तों मोर डिडेस में आपका सौगट है दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा इससे इस वीडियो को मदद मिलती है तो दोस्तों आज पाक मीडिया बात करें कैसे जॉइन स्टेटमें में जो भालत और अमरीका ने दिया है उसमें अमरीका ने पहली बार यह माना एक कस्मी में जो आतंकी हमले हो रहे हो पाकिस्तान कर रहा है और अमरीका ने पाकिस्तान को कहा है कि यह से बंद करने के लिए वरना पाकिस्तान फिर से एफटीएफ में जा सकता है और इस बयान के आने के बाद बीलावल इपुटों का मुभोंबंट हो गया है और बीलावल इपुटों ने कहा है कि पाकिस्तान को इस स्टेडमेशन ना करके अपने डिमेस्तिक सिच्य को पहले ठीक करना चाहिए और पाकिस्तानी मीडिया इस पे जो रहा है दोस्तों ये वीडियो बहुती मैंसे दार है तो इसे आप पुरा सरो देखेगा तो चिलिए और इंटसार ना करें ये वीडियो देखते हैं बाइडन ने पाकिस्तान का नाम लेके मोदी और बाइडन ने अपनी प्रेस वांटर्स में कहा कि पाकिस्तान आतंको रोगे इस पर तिल मिला उठे हैं जैसे जलते तवे पे इनको बिठा दिया हो उम्हारा डिफेंस मिनिस्टर पारलिमेंट में स्पीच कर रहा है कि बाइड मुसल्मान पक्तुनों को तुम मार रहे हो मुसल्मान बलोचों को तुम मार रहे हो सारे मुसल्मान ही है ना पाकिस्तान में सबको मार रहे हो माइनरिटी की बात करें तो भारत की माइनरिटी को देख ले कष्टियां उलटती है माइगरेंट्स की तो उसमें कोई इंडियन ह या इंडियन कश्मीरी या इंडियन मुसल्मान होता है पाकिस्तानी ही डूब रहे होते हैं इसलिए कि हर आदमी मुल्क छोड़के भागने के चक्कर में है ही नहीं कुछ पाकिस्तान में उन्हों ने ये कहा ना इसलिए जरूर कीजिए लेकिन हम देख रहे हैं के दूसरे कंट्रीज तो खुल खुला के खेल रहे हैं वो तो उन्हों ने जहां जाने वो वहां वहां पहुंच रहे हैं था जिसकी तरफ बलावल बुटो ने भी आज इशारा किया है कि एक सियासी जवात है तारीक इनसाफ जो अपनी हरकतों से अपने आपको बंद गली में जरूर ले आई है उसक लेकिन उसका उसकी आड़ लेके पूरे जमूरी निजाम कोई ना पीछे मतलब देखेल ने हम भी पढ़े हैं वाओं में सानू इना लेजरू यह बलावल बुटो का मतलब था दूसरा इसी पसमंजर को रखें यानि बलावल बुटो ने अब क्यों यह बात की है वजिर खा का रियलाइजेशन देखना एक तो हम माजी पर रोना रो सकते हैं मतलब है कि दिल बहुत दुखता है कि यह जहादे कश्मीर असलंबेक तो जिन्दा बैठा ना भी तक है वो मेड़नाइट जाकल भी हुआ ना उसके बाद फिर नवाज शरीफ 1990 से कह रहा है कि यह पंगे ल होना चाहिए कि यह जो बातें कर रहे हैं ना मोधी और बाइडन इसको इग्नोर करें छोड़ें यह होती रहती है हमें इंटरनेशनल पॉलिटेक्स में नहीं जाना चाहिए हमें डुमेस्टिक चीजें देखनी चाहिए बंदा सवाल पूचे और आप इंटरनेशनल दोरों कि बियान करना हमारा काम है ना कि शर्मिंदा होना हमारा काम है हमें शर्मिंदा होने की कोई जूरत नहीं है डिफेंस मिनिस्टर ने कह दिया जी मोधी साफ तो बुचर अफ गुजरात है और फलाना और इस तरह की चीज़ नहीं कही है मैं समझता हूँ कि ठीक है जारी बात पास क्या है कहानी सुना हूँ हमें बात सुना हूँ तुमारे पस क्या और अल्टरेनेट प्लान है हैं अगर हमारे पास भी AI का infrastructure होता है हमारे पास भी semi conductor बनाने वाले लोग होते साड़े कुल सारे plot ते real state ते जो जो ज़री जमीनों को hosting society में shift करने वाले expert बाठे हुए है चलो पाकस्तान में नहीं की बाहरा कि किसी आपने छोटे बंदर से बियान करवा दो लेकिन बियान तो दो यार कुछ तो बताओ लेकिन यह खामोश रहना डरते रहना ठीक है डॉक्टर जेशंकर होता तो आप तुस्सांओ ठुटर जेशंकर नो तपहे मारने साँ लेकिन क्यों कि इसमें वाइट हुसे मुल्ट मैंने आच तक नहीं देखा इस जोइन स्सेड्मिन में जो चीज़े बोली यह उस ही जबार पास नहीं है तो इसलए पकिस्तारे डिफेंस मिल्यस है जिसकी पकिस्ताना कोई ओकाद नहीं है क्युँकि पकिस्तानी आर्मीची तो पकिस्तारे defense minister की क्या ओकाद होगी तो उसने मोडी जी के बारे में ऐसी चीज़े बोली है जो मैं यहाँ पे बोलना भी नहीं जाता क्योंकि उस पे मोडी जी को Supreme Court से क्लिन चीट मिल चुकी है तो पाकिसाई defense minister जिसकी पाकिस्तान में कोई ओकाद नहीं है उसके किसी बयान पे मुझे बोलना ही कुछ जरुवर नहीं है और इस defense minister कोई स्रम आती तो इस joint statement में जो कहा गया है उस पे यह defense minister जिसकी पाकिस्तान में चबरासी की भी ओकाद नहीं है वो इस joint statement में जो कहा गया है उस पे कुछ बोलता विलावल की कमसेवर इतनी स्रम है कि उसने इस पे कुछ नहीं बोला और विलावल के इस पे नहीं बोलने के एक और भी वज़े है विलावल को PM बनना है और उसे पटाएगी अमरीका से डूस के चूर्स करता है और विलावल को पटाएगी इस joint statement के खिलाव अगर उसने कुछ कहा तो इसमें अमरीका भी नारास हो जाएगा क्योंकि अमरीका ने पाकिस्तव कहा है कि कस्वी में आतन की हमले बंड करने के लिए तो इस joint statement के खिलाव अगर विलावल कुछ कहेगा तो यह एंटाइ अमरीकन भी देखा जाएगा अमरीका में तो इसलिए गलावल ने इस बेश चुपी साथे लिए और कहा कि अपने डोमेस्टिक इस्यू पे ज़्यादा फोकस करो ना कि इंटरनेशनल और आखिर में मैं यह कहूँगा कि गलावल पाकिस्तारा फोरेंड मिनिस्तर ह और मैंने पहली बार एक फोरेंड मिनिस्तर को सुना है कि फोरेंड के चीज़ों पे फोकस ना करके डोमेस्टिक चीज़ों पे फोकस करने के लिए तो यह चीज़ सिर्फ पाकिस्तार में ही हो सकती है तो चलिए देखते की फीचर में क्या होता है दोस्तों यह वीडियो दे झाल झाल